फिटकरी का साधारण सा उपाय आपको नजर दोष और धन संबंधी समस्या से मुक्ति देगा। आज इस वीडियो में हम फिटकरी के एक ऐसे उपाय की बात करने वाले हैं। इस उपाय को कोई भी महिला, कोई भी पुरुष कर सकता है और इस उपाय से आपके जीवन में नजर दोष, नकारात्मक ऊर्जा या आपके घर में किसी प्रकार का कोई तंत्र मंत्र किया गया है उससे आपको मुक्ति मिलेगी। या आप कह सकते हैं कि एक उपाय जो और बताने वाला हूं इसमें फिटकरी का, उस उपाय से आपके घर में धन में तरक्की होगी, धन में वृद्धि होगी, धन से संबंधित समस्याएं भी समाप्त होंगी, जिसको व्यापार और नौकरी से देखकर आप जोड़ सकते हैं कि आपको यदि तरक्की चाहिए अपने व्यापार अपनी नौकरी में तो भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। बात कर रहे हैं फिटकरी के एक ऐसे उपाय की जो बहुत प्राचीन है, बहुत लोगों के द्वारा पहले भी किया जा चुका है, आप में से भी बहुत सारे लोगों ने हो सकता है किया हो। सबसे पहले हम फिटकरी के एक ऐसे उपाय की बात कर रहे हैं जिसको करने से आपके जीवन में नकारात्मक ऊर्जा, आपके जीवन में कोई नजर दोष, आपके जीवन में छोटा मोटा कोई किया गया तंत्र मंत्र या आपके काम को, घर को बांधने का काम यदि किसी ने किया है और आपको ऐसा लगता है कि आपको इससे संबंधित समस्याएं हैं तो आपको यह उपाय अवश्य करना चाहिए। उपाय आपको यह शनिवार के दिन करना है और बड़े साधारण तरीके से इसको कोई भी महिला, कोई भी पुरुष कर सकते हैं। और महीने में यदि एक बार भी करेंगे और लगातार पांच या सात अगर महीने आप कर लेंगे तो आपके जीवन से नकारात्मक ऊर्जाएं, आपके घर में तंत्र मंत्र यदि है तो वो कट जाएगा। क्या करना चाहिए? शनिवार के दिन आप एक तेल का दीपक जला लीजिए। वो दीपक किसी भी तेल का हो सकता है, वो आप चाहें तो सरसों के तेल का दीपक लगा सकते हैं, आप चाहें तो उसमें तिल के तेल का दीपक भी लगा सकते हैं। और वह दीपक लगाकर आपको अपने मुख्य द्वार पर रखना है। और जब मुख्य द्वार पर आप दीपक रख देंगे उसके पांच दस मिनट तक उस दीपक को जलने दीजिए। और जलने के बाद आपको क्या करना है, फिटकिरी लेकर पानी में घोल लेना है थोड़ा सा। फिटकिरी पानी में घोलकर आप उस फिटकिरी के पानी से उस दीपक को अपनी मनोकामना के साथ बुझा दीजिए। यानी कि आपने दीपक लगाया शनिवार के दिन शाम के समय, और शाम के समय दीपक लगाकर जब अंधेरा हो जाता है और दीपक लगाने के बाद पांच दस मिनट उसको जलने दीजिए। जब दीपक पांच दस मिनट जल जाए उसके बाद फिटकरी का पानी बनाकर रखिए आप, और फिटकरी के पानी से उस पर छींटे मारिए जिससे कि दीपक बुझ जाए। और जब यह उपाय करेंगे आप छींटे मारकर बुझाने वाला, तब आप अपनी मनोकामना अवश्य बोलेंगे कि जीवन में नकारात्मक ऊर्जा, तंत्र मंत्र, नजर दोष, जो भी आपकी मनोकामना है वो बोलते हुए करेंगे तो आपको इससे लाभ मिलेगा। पांच या सात शनिवार यदि आप ऐसा करते हैं, यानी पांच या सात महीने, महीने में एक बार भी करेंगे तो भी चलेगा और आपको इससे मुक्ति मिलेगी।
दूसरा उपाय जो आपके धन, आपके व्यापार, आपकी नौकरी से संबंधित है। आपको बस इतना करना है, छोटे-छोटे से टुकड़े फिटकरी के ले लेने हैं, पान के पत्ते पर रख लेने हैं। अपनी मनोकामना के साथ अपने पूजा घर में भी आप इसको रख सकते हैं और आप अपनी मनोकामना के साथ इसको किसी मंदिर में भी रख सकते हैं। बस करना इतना है कि आप अपने घर में जब रखेंगे तो भी आपको शाम को, यानी सुबह आपने यदि ये रखा है पान के पत्ते पर फिटकरी अपनी मनोकामना के साथ अपने मंदिर में स्थापित की है, रखी है, तो भी शाम को उठाकर आपको वो किसी भी मंदिर में जाकर रखनी होगी, या विसर्जित करने की अगर जगह है तो वहां विसर्जित करना होगा मनोकामना के साथ। यदि आप सीधे मंदिर में ही रख देते हैं जाकर, तो फिर शाम को जाकर आपको उसको दोबारा वहां से हटाना नहीं होगा, क्योंकि आप एक बार वह उपाय मंदिर में कर चुके हैं। तो आप इस उपाय को अपनी मनोकामना के साथ, यानी सिंपल सा पान का एक पत्ता लीजिए, उस पर उल्टी तरफ, यानी कि एक होता है चिकनी तरफ, चिकना जहां से होता है जिस तरह ग्रीन ज्यादा होता है, और एक होता है उल्टा, तो जहां इधर होता है ये, इसको सीधा बोलते हैं, जिधर से लगाया जाता है पान, इसको सीधा बोला जाता है और इसको उल्टा बोला जाता है। तो सीधी तरफ आप फिटकरी रखिए और अपनी मनोकामना बोलिए। फिटकरी के छोटे-छोटे टुकड़े आप रख लीजिए, कोई गिनती नहीं है, अपने हिसाब से रख सकते हैं, और उसको आप किसी मंदिर में या अपने पूजा घर में रखिए मनोकामना के साथ, और अपने घर में रखते हैं पूजा घर में तो उसको उठाकर शाम को किसी भी मंदिर में आप रखाइए। आप देखेंगे यह उपाय भी आपके जीवन में धन और व्यापार, नौकरी से संबंधित समस्याओं को समाप्त करता है। वीडियो हमारा आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे।